हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल टिप्स करूँ दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपके साथ में डिस्कस करूँगा आपके एप्लिकेशन फॉर्म फॉर रिंबर्समेंट ऑफ फी आप में से जो भी स्टुडेंट्स SC-ST केटेगरी के हैं उन सभी को इगनु की तरफ से फीस रिफंड कर दी जाती है तो दोस्तों फीस रिफंड पाने के लिए आप किस तरह का फॉम फिलप करेंगे उसके लिए आपको क्या-क्या डोक्यूमेंट्स चाहिए होते हैं और साथ ही क्या-क्या टर्म्स कंडिशन दी सब्लियुन जाती है ये सभी जनकारी इस वीडियो में में कवर करने वाला हूं वूसर दोस्तों स्टार्ट करते हैं आप यहाँ पर D follower के लिए फॉम इन दोस्तों यहाँपर इस हो में आपको अपने सभी डिटेल्स सही से फीलप करने होंगी ये सबी details fill up करने के बाद में आपको अपने सबी documents इगनू के regional center बेजने होंगे दोस्तो यापे आपको अपने खुद के regional center बेजने होंगे आपका एक steady center होता है और एक आपका regional center तो आपको अपने ये सबी documents अपने steady center पे ना बेज के और अपने regional center पे बेजने है तो दोस्तों सबसे पहले आपको यहां पे अपना नाम लिखना है उसके बाद में Name of the Program and Program Code आप कौन सा डिगरी कर रहे हैं, डिप्लोमा कर रहे हैं क्योंकि इस बार IGNU की तरफ से ऐसे 128 courses हैं जिनके लिए आप यहां पे Feast Refund के लिए अपलाई कर सकते हैं इसके बाद में आपको अपने Enrollment Number लिखने हैं Enrollment Number के लिए आपको आपका जो Student Identity Card है उसे Xerox करके और साथ में Attach करना होगा दोस्तों इसके बाद में आपको अपना Regional Center Code लिखना है, Regional Center का Address साथ ही आपको नीचे Admission Session लिखना है, आपने कौन से Session में यहां पे Admission लिया है Category, Schedule Cast या फिर Schedule Tribes आप यहां पे दोनों में से जो भी हैं उसके लिए सामने लिख सकते हैं उसके नीचे आपको अपने आदार Card Number लिखने होगे दोस्तों आदार के बाद में आपको अपने Bank Details देनी होगी जिसमें आपको अपनी Fist Refund चाहिए दोस्तों यहां पे आप में से जो भी Students इसके लिए अपलाई कर रहे हैं उन सभी का खुद का एक Bank Account होना जरूरी है मैं अभी आपको आगे बताऊंगा क्योंकि इगनू की तरफ से ऐसा एक यहां पे Note डाला गया है आप जैसा यहां पे देख पा रहे हैं मतलब आपका यहां पे Bank खाता होना अनिवार यह है अगर आप किसी और के खाते में यहां पे अपना Fist Refund करना चाहेंगे तो वो नहीं हो पाएगा तो दोस्तों आपको यहां पे अपना खुद का Bank details अटेस्ट करके forward करना होगा उसके बाद में आपको अपने Bank की यहां पे details लिखनी होगी आपके Bank का नाम लिखना है आपके account number आपका नाम लिखना होगा जिसके नाम पे account है उसके बाद में आपको अपने Bank के IFS code लिखने होगे दोस्तों यहां पे last में एक undertaking है यहां पे लिखा हुआ है कि मैं यह सभी चीजे डिक्लेयर करता हूँ कि मेरी तरफ से जितनी भी information मैंने उपर लिखी है वो सभी सही है अगर उसमें कहीं पे भी कुछ भी गलती पाई जाती है तो उसके लिए IGNU मुझसे मेरा जोफीस refund किया गया है उसे कभी भी किसी भी stage पे with interest वापिस ले सकता है दोस्तों इसके अलावा आप में से जो भी students इसके लिए apply कर रहे है और दोस्तों साथ ही यहाँ पे एक point में लिखा हुआ है कि I am not employed में कहीं पे service नहीं कर रहा हूँ third point में लिखा हुआ है कि मैं किसी और संस्ता से या फिर किसी और institution से अपना fees refund या फिर scholarship नहीं ले रहा हूँ इसके बाद में आपको यहाँ पे अपने sign करने हैं अपना नाम लिखना होगा date and place friends यह अभी आपके सामने आपके application का second page second page में आपको अपनी सभी details यहाँ पे fill up करने होगी सबसे पहले आपको अपना नाम लिखना है नाम के बाद में अपने enrollment number enrolled in कौन से program के लिए आपने admission दिया है उसके बाद में admission cycle अपने कौन से year में admission दिया है जन्वरी session में या फिर जुलाई session में यह सभी details आपकी इगनू की तरफ से verify की जाएंगी और उसके 3-4 महिने के बाद में आपके account में आपकी fees refund कर दी जाएगी दोस्तों आप यहाँ पे documents to be verified by regional center यह कुछ च्यार points दिये हैं इने भी थोड़ा सा ध्यान दे लीजिए का आप में से जो भी students इसके लिए apply कर रहे हैं उन सभी को अपने यह सभी documents साथ में बेजने होगे आपको अपना ID card बेजना है या तो आपने IGNU की website से अपना ID card डाउनलोड किया होगा तो आप पे खुद का साइन करना है और उसे बेजना होगा दोस्तों यहां पे आपको अपने bank की passbook का भी first page जो front page होता है उसका जीरोक्स लेके self attest करके साथ में बेजना होगा दोस्तों इसके बाद में third point और fourth point में यह आपके लिए IGNU की तरफ से जो भी 19 सेशन के लिए इस form का थोड़ा सा इंचिजार कर सकते हैं friends जैसे ही आपका form IGNU की website पे upload किया जाएगा मैं आपको पूरा procedure बताऊंगा आपको किस तरीके से अपना form fill up करना है उसके बाद में आपको अपना form से इस बात के लिए request करूँगा हो सकता है कि आप SCST category से ना हो लेकिन आप फिर भी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ में share करें हो सकता है कि आपके कोई friend जो SCST category क्योंगे तो वो यहाँ पे इसके लिए apply कर सके तो दोस्तों इसी तरह की और वीडियो के लिए प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल और प्रेस इस बेल इकन थैंक्यू फ्रेंड्स कीप आचिंग फिप्स करो